नमस्कार साथियो न्यूस क्लिक में हम आपका स्वागत करते हैं साल 2013 में एक डॉलर के मुकाबले 68 रुपया हुआ करता था और उस समय भाजपा के समर्थक कहा करते थे कि जब मजबूत नेता आएगा तब रुपय की कीमत मजबूत होगी और आज हालात ये है मजबूत नेता के दौर में कि एक डॉलर के मुकाबले 80 रुपय के आजपास रुपया हो गया है तो इस पूरे परिदिर्शे पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं जवाहलाल नहरुवी सुविद्याले के अर्थसास्त्र के प्रोफेशर सुर्जीत मजबूदार तो सर आपसे पहला सवाल ये होगा कि हम देखते हैं कि डॉलर के मुकाबले रुपय का उतार चड़ाव होता रहता है लेकिन इस बार के उतार में क्या है इस बाहर के गिरावट में क्या अंतर है पहले के मुकाबले में लिए उतार चड़ाव रुपय में जो है हर रोज होता है एक दिन से दूसरे दिन में होता है और वो फॉरी तोर पर इस पर निरवर करता है कि बाजार में डॉलर कितना उतलप्द है और डॉलर की मांग कितनी है उस पर निर्बर करता है कि वो चड़ेगा या घटेगा और ये कभी बढ़ता है कभी कम होता है लेकिन ये उतार चड़ाग जो है ये किसी औसरतन मूल्य के इर्ध गिर्ध होता है और अगर हम लंबे दौर में देखें तो हम देखते हैं कि रुप अगर आप देखेंगे रोज के रोज देखेंगे कभी इतना परिवर्तन नहीं होता है वो कम परिसीदिया ऐसी होती जब कोई बहुत ज़्यादा बात्रा में परिवर्तन हो लेकिन ऐसे बीच-बीच में दौर आते हैं जब रुपे का मूल्य जो है काफी तेजी से घटता ह और इसी के माध्यम से औसतन मूल्य जो है परिवर्तित होता रहता है और इस औसतन मूल्य के गिलने के पीछे दो मुझे गारन है पहला तो ये कि हिंदुस्तान में जो चीजों की कीमते बढ़ती है जो मुद्रास्विती है या इंफलेशन रेट है वो आम तोर पर बाकी शम्ता लगातार गिरती है और डॉलर की जो खरीदे की शम्ता अंतरश्च बाजार में है उस से तेजी से गिरती है उस असंतुलन के कारण एक उसंतुलन को वापिस लाने के लिए प्रवर्ति बढ़ती है कि रुपे के डॉलर के मुकाबले में भी कीमत घटे और दूसरा का परण यह है कि हिंदूस्तान जो आयात मिरियात करता है बस्तूव का我 सेवाओं का उस प्रक्रिया में हिंदूस्तान के सामने हर समय, हर वर्ष एक घाटे के स्थिती होती है कि हम जितना खर्च कर रहे हैं विदेशी मुद्रा, उसके मुकाबले में हमारी विदेशी मुद्रा की कमाई कम है. इस घाटे के कारण भी एक लगातार दवाब बना रहता है रुपे की कीमत को गिर्णे में क्योंकि यही चीज मुख्य रूप से तेय करता है कि आम तोर पर कितने डॉलर उतलब्द हैं और कितने मांग कितनी हैं. वो इस फासले पर निर्भर कर जैसी फासला होगा एक प्रवर सरकार ने लिखित जवाब दिया संसत में कि रूस-उक्रै Braun युद्ध की वज़ा से रुपे की कीमत गिर रही तो उसके पीछे भी क्या कारण है कि अब और युद thing खड़े आने कि श्री लंका की श्री लंका कि स्तिती की हर दाल तर साल आपका घाटा उसको कुम्ढे कि लिए बाहर से करजा ले रहे हैं किसी किसी वक्त और ऐसी स्तिती स्तिती आती आपके पास विदेशी मुदरा है, हमारे यहां, हम अपने बाजार को खुला रखते हैं और विदेशी पुंजी को आमंतरित करते हैं कि आप आये देश میں निवेश कीजी है और इस विदेशी पुंजी से हम उस फासले को पूरा करते हैं और ना केवल विदेशी पुजी से वो फासला पूरा कर रहे हैं रिजर्ब बैंक के पास जो विदेशी मुद्रा का बंडार है वो भी इसी विदेशी का जो हिंदुस्तान में आगमान है उस पर निरबर है और उसी विदेशी मुद्रा बंडार के आधार पर RBI जाए फॉरेंग एक्षेंज मार्केट या विदेशी मुद्रा बाजार में हस्तक्षिप करती है यह रोज मार्रा के जो उतार चड़ाव है इनको सीमित रखने के लिए जब जरुद पड़े तो डॉलर बेजती है जब डॉलर पड़े तो डॉलर खरीदती है और इसके माधिय के लिए तो आपके सामने एक दूसरी समस्या है वह यह कि वह पूजी किस तरीके की है हमारे हां हदेश में वह पूजी नहीं आती जो कि यहां पर उत्पादन करके अंतराश्य बाजारों में समान बेचेगी यानि कि विदेशी बुद्रा के रूप में पूजी आती तो है लेकिन वो क्माई करने का कोई तरीका नहीं बना था ठीक है और इसी यह उससे जुड़ा हुआ है कि हमारा जो खरीदना है वो जादा है और बेचना कम है पहली बात है दूसरा जो बहुत बड़ा हिस्सा पूजी जो आता है वह वित्य पूजी है वह उत्पादन के लिए न करो करोड़ों डॉलर कि लिए बेचना कई वर्षों लगते हैं उस निवेश पे जो कमाना है उसकी परक्रिया लंभी है लेकिन जो वित्य बाजारों में पूजी आती है वो आती है जाती है उसमें एक अस्सिरता रहती है वो कभी भी आ सकती है कभी भी जा सकती है हम उस हमारी जो विदेशी मुद्रा की कमाई है और खर्चा है इसमें जो फर्क है इसको पूरा करने के लिए इस घाटे को पूरा करने के लिए हम विदेशी पूजी पर निर्भर है विदेशी पूजी देश में अगर आएगा निवेश करेगा तो हम इस घाटे को पूरा कर पाते हैं और इसी विदेशी पूर्जी पर हम निर्वर हैं अपने देश के विदेशी मुद्रा बंडार को बनाने के लिए जिसके आधार पर रिजल्ब बंक निर्शी मुद्रा बाजार में हस्क्षिप करती है जब उतार चड़ाव हो रहा है रोज बर रहा उस उतार चड़ाव को सीमा के अंदर लखने का एक प्रयास होता है डॉलर खरीद के और बेच के जरूरत के मुताफिक थोड़ा आप हमारे दर्सकों को यह बताएंगे कि यह जो आपने कहा कि हम बहुत कम मात्रा में उत्पादन के लिए विदेशी पुझी आती है और बहुत जादातर मात्रा में वित्तिय पुझी के तौर पर आती है अनिकि अगर मैं ठीक समझो तो स्टॉप मार्केट में इन्वेस्टमेंट में जो लगती है सारी चीज़े त आप उसको कैसे किस चीज़ को देखते हैं कुछ चीज जिसको हम उत्पादन के लिए कहते हैं उसका भी वित्तिय चरित्र है स्टार्ट अप में पैसा आता है या कोई विंचर कैपिटल है जो मुख्य रूप से कि एक जो निवेश है जैसे बहुराश्य कंपनी कोई आती है हिंदुस्तान में फैक्टरी लगाती है किसी चीज़ का उत्पादन करती है वो निवेश में भी एक चरित्र है हिंदुस्तान कि वो उस उत्पादन के लिए नहीं आती जिसको अंतराश्य बाजार में बेचा जाए यानि कि विदेशी पुझी के पुझी के रूपे तो आत निकल भी सकता है और उसके कारण उसके आने जाने से विदेशी मुद्रा बाजार में लगातार अस्थिता की स्थिती बनी रही है और एक है अगर लोग अपेक्षा यह सोचें कि यह कीमते बढ़ने वाली है तेजी से हिंदुस्तान और इसके आधार पर अपना फैसला ले तो जो विदेशी पूझी हिंदुस्तान में आती है वो क्या कैलकुलेशन करती है कि अगर यहां तेजी से कीमते बढ़ी और रुपे का मूल्य गिरा तो हमारा पैसा जो है जो हिंदुस्तान में लगा है उसके मूल्य को खत्रा है इस अगर हम अपने बाजारों को पूरी तरह से खुला रखें और इस पर कोई नियंतर न रखे कि पैसा आने जाने पर कोई अगर हम काने न रखे तो हम इस खत्रे काई से हर समय के डिरेंगी यह कंडुरा लगाता और इसके लिए जरूरी भी नहीं कि हिंदुस्तान की अर्थ्वस्ता में कोई दिक्कत हो समय अंतराश्य स्थिती परादारी थे क्योंकि यह पूझी इदर हिंदुस्तान में जैसे आती है कहीं पर भी जा सकती है अगर उसको लगए कि अंतराश्य अर्थवस्ता की स्थिती कमजोर है तो भाग के अमरीका जा सकती है उसको लगता है कहीं और बाजार में ज्यादा कि किसी तरह विदेशी पूंजी जो आती है उसको खुश रखें और यहां से पैसा ना निकाले ताकि अश्वासन की कि हिंदुस्तान की कीमते जो हैं अजसे जादा बढ़ेंगी नहीं यानि कि आप अपने अर्चवस्ता में उत्पादन को गिरा कर मांग को गिरा कर आप उनको सुनिश्चित उनको आश्वासन देते हैं इसलिए आप जब पर बढ़ती हैं इंट्रेस्ट रेट बढ़ाते हैं कि आज कदर बढ़ते हैं और सरकारी खर्चे में जो है आप हर समय कोशिश में होते हैं कि सरकारी खर्चे को कैसे अंकुश में रखा जाए फिसकल डेफिसिट को कैसे सीमिद रखा जाए तो यह जो प्राठ्विक्ता है सरकार की बन जाती है क्योंकि उनका ध्यान रहता है कि विदेशी मुद्रा बाजार में जो है असिर्था नाम है कुछ साल पहले मतलब रिजर बैंक के कामकाज में थोड़ी बदलाव आया और कहा गया कि महंगाई को नियंतृत करने का रिजर बैंक काम करेगी उस परिप्रेक्ष में देखा जाए तो यह जो विदेशी विनमेदर ह के दर को कम करके रखे ठीक है आखिरकार हमको चिंता क्यों है महंगाई होने से कि हमारे पास जो खरीदने की शमता है लोगों की वो अगर बढ़ती नहीं है तो जो खरीद पाएंगे वो कम हो जाएगा इसी कारण से चिंता है अगर आप दूसरे तरीके से उनके खरीदने की कि रोजगार मिले तो वेतन कम है तो आप विदेशी पूजी ला रहे हैं उनके लिए उनकी समस्या का समादान कर रहे हैं लेकिन आम जो लोग आप अपने अर्ठवेवस्था में ऐसी स्तिति बणा देते हैं, संकट की स्तिति बना देते हैं, कि लोगों के पास खरीदने की शुम्त सीमित हैं, उसका आप कोई समधार नहीं कर पाते और इस कारण से हिंदुस्तान में भी जो लोग निवेश करने की शमता रखते हैं, उत्पादन पे व्रिद्धी कर सकते हैं, रोजगार तयार करते हैं, वो देखते हैं के हिंदुस्तान के बाजार में तो मांग है नहीं, तो आप क्यों पैसा इसमें डुबएं, नए फैक्टरी क्यों लगाएं, नए उत्पादन के साधन क्यों तयार करें, ठीक है, आप भी वो नहीं करते हैं, और इसलिए यह जो एक संकट से बचने के लिए आप दूसरे संकट को जो हैं, और गहरा करने अब यह बात कही जा रही है, कुछ ल इसलिए आप रुपए की गिरावाट पर इतना चिंतित क्यों हैं, बहुत सारे लोग का यह तरकत, इसे कैसे देखते हैं, लेखे, यह तो सही है कि एक विश्व स्थिति जो ऐसी है, जिसमें पूंजी जो है, अमरिका की तरफ अगर भागती है, तो उसके अकारण सब बाकी देश के करन्सी के मुकाबले में डॉलर की कीमत बढ़ती है, लेकिन दूसरी तरफ डॉलर और रूबल की स्थिति देखे, तो वह उल्टा ही रहा है, तो सवाल यह है कि आप कह रहे हों, कि अंतराश्य बाजार की स्थिति है, इस कारण से हो रहा है, आप क्यों चिंतित हो र रही है, तेल की कीमत जब बढ़ रही है, और रुपे के कीमत डॉलर के मुकाबले में गर रही है, तो आपके उपर तो डॉलर में तेल की कीमत बढ़ गई, और एक डॉलर के लिए आपको जितने रुपे देने है, वो भी बढ़ गया, तो इसलिए आपके पास जो है, आपक कि लोग जो हैं उनकी जो समस्या है उसका क्या यह जवाब हो सकता है सब यूप रहे तो हम भी ढूब रहे हैं सब डूब रहे हैं लेकिन हमारे देश की संकट है लेकिन हमारे देश के लोगों के आर्थिक संकट का स्तर जादा गहरा है ठीक है और हम हमारे पास समय नहीं है कि हम 50 साल 70 साल 75 साल तो इंतजार करी चुके हैं अजादी के बाद इन समस्याओं का समाधान हो इस गरीवी से इस बेरोजगारी से लोग कैसे मुक्ति पाएंगे आपने कहा कि इसका समाधान यह है आप नीती इपते कर रहे ना कि हम अंतराश्य विवस्था के साथ जुड़के अपने देश का विकास करेंगे यह आपकी नीती है और फिर आप उल्टा हुटके कहते कि हम जुड़ गए वहां कोई समस्या होगे इसलिए समस्या होगी मैं यह कह रहा हूँ कि आपने जो आपका और अंतराश्य अर्थ्यवस्था का जो रिष्टा है उसमें आपका एक नियंतरन होना चाहिए ताकि आप अपने आप अर्थ्यवस्था को विश्वस्थर के जो उतार चड़ा जो भी हो रहा है उससे अपने अर्थ्यवस्था को पचा सके और एक स्वायत रूप से आप अपने एक विकास की पर्खिया कर सके जो कि जरूरी है क्योंकि हमारे देश अभी भी गरीब देश है इसमें पहुमत जनता अभी भी गरीब है उसकी बेरोजगारी की समस्या बहुत ही बड़ी है चोटी नहीं है बहुत बड़ी है और हमारे पास यह अर्थववास्ते में आज उपर कल नीचे थरूआ उपर नीचे हमारी स्थिती नहीं है कि हम इस इसको जहले हमको लंबे समय तक निरंतर हमारे यह उत्पादन और रोजगार की अविकास होना जरूरी है और इसलिए उसके उप्यूक्त नीती होनी चाहिए अ अगर आप अंतराश्य अर्थववस्ता से अपने आपको कुछ हद तक स्वायत नहीं रखेंगे तो आपके पास यह समस्या होंगी हम लोग तो बहुत सालों से आप कह रहे हैं कि कुछ लोग कहते हैं जो अर्थशास्त्री है कि भारत सस्ती मुद्रा नीती अपना रहा है त विची का इसको मुद्रा मेहनी मुद्रा यह सब क्या है जिसको लोग कहते रहता है कि अगर आप के अर्थववस्ता में एक मांग की समस्या है लोगों के पास रोजगार नहीं है लोगों के पास कभाई नहीं है तो लोग चीजें बाजार में खरीदने की स्तिती में नहीं है जब लोग चीजें बाजार में खरीदने की स्तिती में नहीं है उन चीजों को बनाने वाले भी खर्चा नहीं करते उसके उत्पादन करने के ल है जब आपके सामने यह स्थीति होती है कि मांग काम है और आप सरकारी खर्चे को नहीं करना चाहते उसमें उसको अधिक नहीं करना चाहते मांग बढ़ाने के लिए तो आपके पास क्या रास्ता है आप ब्याजदर को कम करके करजा दीजिए लोगों को करजे से आप खर्चा कीजिए लेकिन अगर इस स्थिति के साथ आपके यह भी हो जाए कि महंगा ही बढ़ रही है तो जब लगता है कि अभी तो मांग की स्थिति को देखना है तो आप उसको कम करने का प्रयास करते हैं और जब लगता है कि महंगाई बढ़ रही है तो आप उसको बढ़ाने का प्रयास करते हैं आप जो इस पर टिपनी करते हैं वो इसका एक पहलू देखके उनको नाराज नाराजगी होती है लेकिन आपने अगर बहंगाई और जो मांग की स्थिती है क्योंकि आज की आप यह का यह नहीं है कि मांग बहुत है उत्पादन का मांग भी सीमित है लेकिन उत्पादन भी सीमित है और उत्पादन की प्रक्रिया में बहुत सारे पॉइंट्स पर अभी दिक्कते हैं इस कारण से महेंगाई बढ़ रही इसलिए लोग जादा खरीद रहे हैं बहुत तेजी सी लोगों की मांग बढ़ रही है और उत्पादन उसके मुकाबले में उतनी तेजी से नहीं बढ़ अभी आपके सामने यह स्थित्य कि आपको मांग भी बढ़ाना है और महेंगाई के समस्या कभी समाधान डूलता है और इसको अगर आप ब्याजदार उतार-चड़ाव से ही इसका इलाज ढूनते हैं तो आप दूविधा में एक लेंगे कि बढ़ाए या कमाए तो जरूरी कि सरकारी खर्चे को आप बढ़ाने के का प्रयास करें और बहुत सारे शेत्र हैं जिसमें हिंदुस्तान की लोगों की जरूते पूरी नहीं हो रही हुए उसमें खर्चा किया जा सकता है और इसका मतलब यह नहीं कि आप सरकारी खर्चे में बहुत-बढ़ा घाटा नगा ह अगर आप खर्चा करते हैं उत्पादन बढ़ता है तो टैक्स भी सरकार के पास जादा आती है और नाकेमर टैक्स आती है जिनके पास साधन है जिनके पास बड़ी आए है उनसे आप अधिक टैक्स बटोर सकते हैं अगर आप आम लोगों से कह सकते हैं आम आदमी से कह सकते कि कोई बात नहीं तेल की थोड़े थोड़ा टैक्स हम बढ़ा रहे हैं क्योंकि कोरोना है इस पर खर्चा करना उस पर खर्चा करना तो बड़े कॉर्पोरेट घाराने जो है जिनकी करोडों की कमाई है उन पर भी तो थोड़ा बोज बढ़ा सकते हैं उन पर भी तो थोड़ा ट और सकते हैं यह नहीं कि आप बस पागलों की तरह खर्चा करते रही है और आपके पास साधन नहीं है उसके तो आपसे अंतीम सवाल अब होगा कि जिन लोगों ने अपनी जिन्दगी में डॉलर देखा तक नहीं उन लोगों की जिन्दगी में जब डॉलर के मुकाबले कि जो डॉलर के मुकाबले में कीमत जब घड़ती है उसका असर तो उन लोगों पर पड़ता है जैसा मैंने का एक तो जो जरूरी चीजे हैं हम ना केवल तेल का आयात करते हैं हम बहुत सारे खादे परदारतों का जो खाने के समान है उनका भी हम आयात करते हैं क्योंकि हमा सब जरूरी है और अगर रुपे की कीमत जाना घड़ गई यह सब चीजे महेंगी होंगी और इनका आम चीजों के कीमत तो परसार पड़ेगा जिसका बोज आम और हमारे देश में जारतार लोग ऐसे हैं जो पचीस जार से कम कमाते हैं और उनको डिये नहीं मिलता है कीमत ब खरीदने की शम्ता उसमें कटोती होगी और इसका जो बाकी अर्थवस्ता पर बैसी मांग की कमी है और भी बुरा असर जो पड़ेगा उसके कारण भी उन पर असर और खराब होगा तो इसलिए वह डॉलर तो उन्होंने नहीं देखा लेकिन डॉलर रुपे के कीमत में जो उनको मुक्ती चाहिए सारवजनिक खर्चा भी अगर बढ़ाना है तो उससे विदेशी मुद्रा बजार में अस्तिरता ना बने उसके लिए जो पूझी आती जाती है हिंदुस्तान में घुस्तिय बार जाती है उस पर आपको को नियंत्रन करना पड़ेगा उस पर आप नि लोगों की जरूते भी पूरा करें और रोजगार भी त्यार करें और जैसे आप और रोजगार त्यार करते हैं लोगों की मांग बढ़ती है उससे और उत्पादन में बित्ती होती है और रोजगार बढ़ता है मुल्किप्लायर एक प्रोसेस जो है वह इससे शुरू हो सकत पीछे बुनियादी कारण है उस पर नियंतरन रखें और वो नियंतरन जब हम रखेंगे तबी हम जो काम लोगों की समस्या हैं उसका समादान भूझ भी होग शक्ते हैं अन्यता यह समस्या का समादान तो छोड़ी हैं यह संकट और भी गहरा होने वादा है कि सुक्रिया आपने एक बहुत महत्व्त पून बात कही कि जादा तर पैसा वित्तिय पुंजी के तौर पर आता है इस तरह से नहीं आता है कि उत्पादन में लगे और इस पूरे मुद्डिय को बहुत सरल तरीके से और कि हर आयाम को बताने के लिए आपका बहुत सुक्रिया तो अगर आपको हमारे वीडियो ठीक लगते हैं तो आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे फेस्बुक और टुटर पेज को लाइक कर सकते हैं हमारे वेबसाइट पर जाकर हमारी खबरों को पड़ सकते हैं सुक्री आप देखकर ये निउस के लिए